Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग बात करेंगे प्रायद्वीपीय पठार के बारे में। प्रायद्वीपीय पठार को हम लोग इंग्लिश में Peninsular Plateau बोलते हैं। तो जितनी भी इंफॉर्मेशन है प्रायद्वीपीय पठार को लेके वो हम सारा डिस्कस करेंगे। पहले हम इंट्रोडक्टरी पार्ट को डिस्कस करेंगे। तो इंट्रोडक्टरी पार्ट में क्या है, तो हम पहला पॉइंट देखते हैं कि यह प्राचीन गोंडवाना भूमि का भाग है और जो आर्कियन काल के चट्टानों से बना है, जिसकी आकृति त्रिभुजाकार है। यहाँ पे जो टर्म है गोंडवाना भूमि, तो पहले हम जानेंगे कि ये गोंडवाना का मतलब क्या है। देखिए, गोंडवाना को जानने के लिए हमें हमें चलना पड़ेगा कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट की तरफ। आज से लगभग तीन सौ, तीन सौ मिलियन, 300 मिलियन एगो, 300 मिलियन ईयर्स एगो, अर्थात 30 करोड़ साल पहले पूरा ये जो लैंड मास है, ये पूरा जो लैंड मास है वो एक भाग था। ठीक है, पूरा ये जो लैंड मास है वो एक भाग था, जिसको पेंजिया, पेंजिया और जो इसके अतिरिक्त जो ये जल वाला भाग है, ये जो वाटर है, ये पेंथालासा कहलाता था। क्या? पेंथालासा। ठीक है, तो पूरी अपनी पृथ्वी जो है वो दो भागों में बटी हुई थी। एक लैंड मास वाला भूमि भाग वाला जो पोर्शन था उसको पेंजिया, और जो वाटर एक्वेटिक पोर्शन था उसको पेंथालासा, जिसमें आज की डेट में हमारे महासागर हैं, समुद्र हैं। ठीक है, अब ये जो पेंजिया है वो फर्दर दो भागों में डिवाइड होता है। इसका जो नॉर्दर्न वाला जो पोर्शन होता है वो लॉरेशिया कहलाता है, ये देख सकते हैं आप लोग, ये लॉरेशिया, और इसका जो सदर्न पोर्शन होता है वो गोंडवाना कहलाता है। ठीक है, अब इसी गोंडवाना में ये अपना भारत या ये कहा जाए इंडियन सब कॉन्टिनेंट वाला पोर्शन था। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट का जो पोर्शन है वो गोंडवाना लैंड में आता है, और आज हम स्टडी कर रहे हैं भारत के अंदर किसकी, प्रायद्वीपीय पठार की। तो जो आप लोगों ने ये जो लाइन देखा और इस लाइन में जो ये जो शब्द था गोंडवाना भूमि, इसका मतलब ये है कि प्रायद्वीपीय पठार Peninsular Plateau वह यह गोंडवाना भूमि का भाग है। ठीक है, और इसकी जो आकृति है वो त्रिभुजाकार होगी। किस शेप में होगी? ये होगी ट्रायंगल शेप में। ठीक है, इस तरीके से कुछ। अब हम इसकी एक्सटेंशन की बात करेंगे कि इसका विस्तार कहां से कहां, अर्थात या इसकी लंबाई कैसी है, चौड़ाई कैसी है, या इसका पूरा क्षेत्रफल क्या है। तो उत्तर से दक्षिण की अगर बात करेंगे हम लोग इस तरीके से, तो उत्तर से दक्षिण में ये 1600 किलोमीटर इसकी लंबाई है, और पश्चिम से पूरब की बात करेंगे इस तरीके से तो इसकी चौड़ाई 1400 किलोमीटर है। अगर हम इसकी पूरी टोटल एरिया की बात करें तो इसकी टोटल एरिया जो है वो 16 लाख वर्ग किलोमीटर है। 16 लाख वर्ग किलोमीटर या 16 लाख स्क्वायर किलोमीटर, इसका अंदाजा आप लोग लगाइए कि भारत का जो संपूर्ण क्षेत्रफल है वो लगभग 32 लाख स्क्वायर किलोमीटर का है, जिसमें से 16 लाख स्क्वायर किलोमीटर ये Peninsular Plateau ही है। क्या? प्रायद्वीपीय पठार। तो भारत के पूरे भूभाग में सबसे बड़ा जो भाग है वो प्रायद्वीपीय पठार का है। अब आते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। दूसरा पॉइंट, अगर इस Peninsular india की अगर बात किया जाए या Peninsular Plateau की बात किया जाए, तो ये जो Peninsular Plateau है वह उसकी औसत ऊंचाई 600 से लेके 900 मीटर की है। कितना? 600 टू 900 मीटर इसकी हाइट है, एवरेज हाइट। अब इसके साथ में अगर हम लोग बात करें इसकी उत्तरी सीमा, उत्तरी सीमा और दक्षिणी एक्सटेंशन की, साउथ एक्सटेंशन की, या ये कहें कि दक्षिणी विस्तार की, तो उत्तरी विस्तार में हम लोग क्या पाएंगे? इधर अरावली, विंध्यन रेंज, सतपुड़ा, कैमूर, राजमहल और शिलांग की पहाड़ियां। शिलांग की पहाड़ियां आपको जो इधर मेघालय साइड में मिलेंगी, ठीक है, ऊपर मेघालय तक आ, इसका एक्सटेंशन है। किसका? प्रायद्वीपीय पठार का। तो अगर नॉर्दर्न, नॉर्दर्न पोर्शन की बात करें तो अरावली हो गया, विंध्याचल, सतपुड़ा, कैमूर, राजमहल और शिलांग की पहाड़ियां। शिलांग की पहाड़ियों को मेघालय की पहाड़ियां भी हम बोलते हैं, ठीक है। ये, ये जो है ये इस पठार की उत्तरी सीमा नॉर्दर्न फ्रंटियर बनाती हैं, ठीक है। अब इसके साथ में हम प्रायद्वीपीय पठार के दक्षिण भाग की अगर बात करें तो इसमें दक्षिण भाग में आप पश्चिम में आप ये देखेंगे पश्चिमी घाट, ये देखिए ये है पश्चिमी घाट वाला पोर्शन, और इसका ईस्ट में बात करेंगे हम ये वाला जो पोर्शन है ये है पूर्वी घाट। तो आ, अगर हम यहाँ पे जो है वो कलर चेंज कर देते हैं मार्कर का, ठीक है, अब मैंने रेड ले लिया, सॉरी ग्रीन ले लिया, तो ये हो गया पूर्वी घाट वाला पोर्शन, और इधर वाला जो है गुजरात से लेके इधर तमिलनाडु तक आपको क्या मिलेगा, पश्चिमी घाट। तो पश्चिम में पश्चिमी घाट, पूरब में पूर्वी घाट। इसके साथ में हम लोग अगर बात करें इसका सदर्न एक्सटेंशन कहाँ पे, तो सदर्न मोस्ट पॉइंट है कन्याकुमारी। क्या है? कन्याकुमारी। नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे इस प्रायद्वीपीय पठार के ढलान की। तो देखिए इसकी जो ढाल है उत्तर और पूर्व की ओर है। ये पता कैसे चला कि इसकी ढलान जो है वो उत्तर और पूर्व की है, की ओर है? ये हमें पता चलता है ये जो सोन नदी, चंबल नदी और जो दामोदर नदी है, इनका जो बहाव है वो उसी दिशा में, किधर है, उत्तर से पूर्व की ओर है। तो इससे अंदाजा लगता है कि ये जो Peninsular Plateau है इसका ढलान किस तरीके से, उत्तर पूर्व की साइड में। अब हम बात करेंगे इसके दक्षिणी भाग की, तो दक्षिणी भाग में इसका ढाल जो है वो पश्चिम से पूर्व की ओर है। कैसा होगा? कुछ इस तरीके से। अगर मेरा हाथ अगर आप लोग देख रहे होंगे तो अगर ये जो है वो, अगर ये आ, समानांतर है, तो इसको अगर ढलान में करने जा रहा हूं पश्चिम से पूर्व, तो पश्चिम से पूर्व क्या होगा, इस तरीके से। तो अब ये कैसे हम पता करेंगे कि इसकी जो ढलान है वो पश्चिम से पूर्व की ओर है? क्योंकि जो सदर्न इंडिया की जो मैक्सिमम जो रिवर है, जैसे कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, ये सब क्या है, वो पूरब की दिशा में बहती हैं। और पूरब की दिशा में बह के, जैसे ये कृष्णा है, ये गोदावरी है, ये बह के ये कहाँ मिलने हैं इनको, इनको जो है बंगाल की खाड़ी में आके मिलना है, ठीक है। ये है बे ऑफ बंगाल, ठीक है। तो इससे अंदाजा लग गया कि उत्तर की सीमा का ढलान किधर है, किधर है, उत्तर और पूर्व की ओर। ये कैसे पता चला? ये पता चला हमें सोन, चंबल और दामोदर के बहाव से, ठीक है। और दक्षिणी भाग में इसका ढलान कैसा है, पश्चिम से पूर्व की तरफ। क्यों? क्योंकि महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये नदियां जो हैं वो पूरब की दिशा में बह के बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अब देखिए, विंध्य श्रेणी जो है 21 डिग्री से लेके 24 डिग्री अक्षांश के बीच में एक भ्रंश, एक भ्रंश से जो है वो डिवाइड होता है। ये जो भ्रंश है, इसी भ्रंश के बीच में से नर्मदा और तापी या ताप्ती नदियां जो है वो प्रवाहित होती हैं। और भ्रंश होने की वजह से, भ्रंश मतलब फॉल्ट होने की वजह से ये जो दो नदियां हैं, कौन सी, नर्मदा और तापी, ये पूरब की तरफ ना बह के ये पश्चिम की तरफ बहती हैं, ठीक है। तो तापी और नर्मदा का जो बहाव है वो पश्चिम की दिशा में है, ये देखिए इधर, और ये हो गई नर्मदा रिवर यहाँ पे, ठीक है। तो इसका बहाव क्या है, पश्चिम की दिशा में। क्यों? क्योंकि ये भ्रंश घाटी में से होके बहती हैं। अच्छा, पश्चिम की दिशा में अगर बहते हुए आएंगी तो ये कहाँ आएंगी, ये आएंगी अरेबियन सी में, अरब सागर में। एक चीज और याद रखना है आपको कि ये जो नर्मदा रिवर है और ये ताप्ती रिवर है, ये, ये पूरे peninsular india, पर, पेनिनसुलर जो प्लेट्यू है इसको दो असमान भागों में बांटती है। दो असमान भागों का, का मतलब एक जो है छोटा होगा और एक जो बड़ा होगा, ठीक। या ये कह सकते हैं कि सदर्न एंड नॉर्दर्न पोर्शन में, तो यहां से एक पोर्शन ये, ये हो गया, ये वाला भाग, और दूसरा जो है इधर हो गया, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट में। जब हम प्रायद्वीपीय पठार को दो भागों में बांट दिया, तो दो भागों में जब बांटा है तो वो दो भाग है कौन? तो पहला हम स्टडी करेंगे मध्यवर्ती उच्च भूमि और दूसरा हम स्टडी करेंगे दक्कन का पठार। तो मध्यवर्ती उच्च भूमियों में जो हमारा है अरावली की श्रेणी, पूर्वी राजस्थान की उच्च भूमि, मालवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार, विंध्याचल और बघेलखंड का पठार, छोटा नागपुर का पठार जो कि आपको झारखंड में मिला गया, और मेघालय का पठार, इसको ध्यान में रखिएगा, मेघालय का पठार ये मध्यवर्ती उच्च भूमि में आएगी। और दक्कन के पठार में क्या आएगा? सतपुड़ा श्रेणी, महाराष्ट्र का पठार, महानदी बेसिन, उड़ीसा उच्च भूमि, उच्च भूमि को हाईलैंड्स बोलते हैं, दंडकारण्य, तेलंगाना, तेलंगाना या आंध्र का पठार, ठीक है, तमिलनाडु पठार, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट। इस पूरी इसकी स्टडी करेंगे हम लोग दक्कन के पठार के अंतर्गत। तो प्रायद्वीपीय पठार को हम लोगों ने दो भागों में आ, हमें स्टडी करना है, एक मध्यवर्ती उच्च भूमि के रूप में जिसको सेंट्रल हाईलैंड्स भी बोलते हैं, और दक्कन का पठार डेक्कन प्लेटू। तो ये हमारा जो है वो दो पर्सन में प्रायद्वीपीय पठार का स्टडी होगा, जिसको हम लोग कल के वीडियो में विस्तार से डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, गुड नाइट।